गुरु देव और मगायत्री की चड़्णों में गुटी-गुटी नमन आप सभी को प्रणाम ध्यान साधना के दौरान प्रकाश का दिखाई देना क्या होता है इसका मतलब ध्यान के दौरान आपको अलग-अलग प्रकार के प्रकाश दिखाई दे सकते हैं सफे, पीला, लाल, मटमेला, नीला, हरा, मिश्रित, बिजली की चौंद की तरह, चमकते हुए सुरी की तरह, भवकती अगनी की तरह, भड़कती जिगारियों की तरह, चान तारों की जैसा प्रकाश आपको दिखाई दे सकता है, ये सभी प्रकाश हमें भीतर के चिदाकाश मे अपने मांसिक पटल पर दिखाई देते हैं, ये सभी तरह की प्रकाश हमारे शरीर में इस्थित, पंच तत्व के प्रकाश होते हैं, हमारा शरीर पंच तत्व से मिलकर बना होता है, और हर तत्व का एक अपना रंग है, प्रत्वी तत्व का रंग पीला है, जल तत्व का र लाल वायू तत्व का रंग मटमेला और आकाश तत्व का रंग नीला होता है अता आपके शरीर में जिस तत्व की प्रधानता होगी आपको अधिकतर उसी तत्व के रंग का प्रकाश दिखाए देगा और ध्यान साथना के दौरान नजर आपको वो आएगा पीला और सफित प्रकाश मुखितर सभी साधक अनभा करते हैं किन्टु लाल और नीला प्रकाश कम ही लोगों को दिखता है ध्यान की आरब्विक अवस्था में आपको अपनी भ्राकुटी पर तृतिये नेतर पर सुईकी नोग की आकार का सफित प्रकाश दिखाई पड़ सक सकता है अधवा आपको अपने मानसिक पटल पर सुफित प्रकाश के छोटे छोटे पुंज या ओली दिखाई दे सकते हैं धीरे धीरे जब आप ध्यान में आगे बढ़ेंगे तो प्रकाश का ये दर्शन छोटे से बड़ी रूप में परिवर्दित होता जाएगा आपको रूप में सफित प्रकाश दिखाई दे सकता है आरंब में ये प्रकाश दिखाई देना इस्थाई नहीं होगा बलकि जैसे ही प्रकाश दिखाई देगा वैसे ही तुरंत गायब भी हो जाएगा किन्टु धीरे धीरे ये प्रकाश अधिक समय के लिए इस्थाई रूप में दिखने लगेगा जैसी आपको इस प्रकाश के दर्शन होंगे आपका अंग अंग रहस्वा रोमांच से भर जाएगा आपको असी मित आनंद की अनभूती होगी और आपका दिल होगा कि आप इस प्रकाश की दर्शन में होई रहें जब आपका ध्यान साधना में उच्छ वि इसलिए जब भी आपको अपनी ध्यान की अवस्था में प्रकाश दिखाई दे तो समझ जैं कि आपकी साधना सही चल रही है और आपको तरक्की का एक चिन्ह मानना चाहिए इसको ध्यान साधना में प्रकाश का दिखाई देना ये बताता है या आप भोतिक चेतना से आगे बढ़कर सुक्ष्म चेतना में प्रवेश कर रहे हैं यती शुब लक्षन हैं और आपको अपनी ध्यान साधना जारी रखनी शाहिए धीरे-धीरे अभ्यास होगा और आपको और अथिक अनभव होंगे। आज के लिए इतना ही।